बहुत सारे लोगों को ये शिकायत रहती है कि वो बार बार scullent लगाते हैं लेकिन उनके प्लांट ग्रो होने से पहले ही मर जाते हैं। आज के वीडियो में मैं आपके सारे डाउट्स क्लियर करने वाली हूँ कि scullent plant लगाने के लिए गमला किस तरह का होना चाहिए, मिट्टी किस तरह की होनी चाहिए, इनको कितना पानी किस समय देना है और इन्हें किस तरह के एटमॉस्फेयर में रखना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं scullent लगाने के लिए मिट्टी कैसी हो। 50% आपको लेनी है नॉर्मल गार्डन सॉइल और इसमें आपको 20% मिक्स करना है वर्मी कंपोस्ट या घर का बना कंपोस्ट और 10% इसमें मिक्स करें नीम खली। नीम खली पौधे की इम्यूनिटी को बढ़ाती है, उसमें किसी भी तरह के रोग और कीड़े मकोड़े लगने से बचाती है। और 20% इसमें मिक्स करें परलाइट। अगर आपके पास परलाइट नहीं है तो उसकी जगह पर आप कंस्ट्रक्शन में यूज़ होने वाली बजरी को भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर बजरी भी अवेलेबल नहीं है तो इस तरह से आप कोई भी मिट्टी की टूटी हुई चीज़ें जैसे कुल्हड़ वगैरह, इनको भी आप अच्छी तरह से तोड़कर इस मिट्टी में मिक्स कर सकते हैं, क्योंकि scullent के लिए जो मिट्टी है वो वेल ड्रेन होनी चाहिए। scullent plant पहाड़ों में उगते हैं, पत्थरों के बीच में उगते हैं, तो मिट्टी को भी उसी तरह से ही तैयार करना पड़ता है। अब बात करते हैं scullent लगाने के लिए पोट कैसा हो। कोशिश कीजिए जब भी आप scullent लगाएं तो उसे नर्सरी पॉट में पहले लगाएं और जब पौधा पूरी तरह से स्टेबल हो जाए, उसमें नई ग्रोथ स्टार्ट होने लग जाए, तब आप उसे किसी भी मिट्टी के गमले में शिफ्ट कर सकते हैं। नर्सरी पॉट में बहुत सारे छेद होते हैं, तो जब भी आप उसमें पानी डालते हैं तो वो पानी जो एक्स्ट्रा होता है वो नीचे होल से बाहर आ जाता है और उससे पौधे की जड़ों को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचता। ये कुछ scullent plant की छोटी-छोटी कटिंग्स हैं जो मैं अपनी फ्रेंड से लेकर आई थी। बहुत छोटी कटिंग है और इनकी कंडीशन भी कोई बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है। इन्हें मैंने लाकर इस तरह से टूटी हुई बकेट में लगा दिया था कल, और अब मैं इन्हें नर्सरी पॉट में अच्छे से शिफ्ट करने वाली हूँ। इस कटिंग में तो साइड में थोड़ी-थोड़ी ग्रोथ भी स्टार्ट हो रखी है। तो जब भी आपके पास इस तरह से scullent plant की बहुत कम कटिंग्स हों और छोटी-छोटी कटिंग्स हों तो आप उन्हें एक ही गमले में लगाएं। ऐसा नहीं करें कि आप उन्हें अलग-अलग गमलों में लगा दें। तो मैं यहाँ इन सारी कटिंग को दो गमलों में ही लगाने वाली हूँ और जब ये थोड़ी ग्रोथ पकड़ लेंगी या यूँ मुझे लगेगा कि ग्रोथ हो रही है तो मैं इन्हें बड़े गमले में शिफ्ट कर दूँगी। अब बात करते हैं कि scullent plant को कहाँ रखना चाहिए। scullent plant को आप इंडोर भी रख सकते हैं और आउटडोर भी रख सकते हैं। बहुत ज़्यादा हार्श वेदर को scullent plant झेल नहीं पाते। बहुत एक्सट्रीम गर्मी और एक्सट्रीम सर्दी से इन्हें बचा कर रखना पड़ता है।
बहुत ज़्यादा बारिश के मौसम में भी इन्हें आप बाहर नहीं रख सकते क्योंकि इनकी पत्तियों में खूब सारा पानी होता है, गूदेदार होती हैं इनकी पत्तियाँ और आप उसे अगर बारिश में बाहर छोड़ देंगे तो इनकी जो पत्तियाँ हैं वो जल्दी ही गलने लगती हैं और फिर झड़ने लगती हैं। scullent plant को बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती, इनकी पत्तियों में ही पानी स्टोर होता है, इसलिए आप इसकी मिट्टी को चेक करके जब दो इंच की मिट्टी सूख जाए तभी पानी डालें। यहाँ पर मैं अपने पुराने scullent plant जेब्रा प्लांट के पोट को चेंज कर रही हूँ। ये प्लांट काफ़ी स्टेबल हो चुका है और इसके मदर प्लांट ने कुछ बेबी प्लांट भी प्रोड्यूस कर दिए हैं, तो मैं अब इसे बड़े मिट्टी के गमले में शिफ्ट कर रही हूँ। इसी तरह मैंने बेबी सनरोज़ की एक कटिंग लगाई थी और आज मैंने उसे अपने पूरे घर में फैला रखा है। आप एक कटिंग से भी बहुत सारे प्लांट्स बना सकते हैं और आप अपना इंडोर और आउटडोर दोनों ही तरह से घर को इन scullent plant से सजा सकते हैं, जो देखने में बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। उम्मीद करती हूँ कि वीडियो में मैं scullent plant के रिगार्डिंग सारी क्वेरीज़ को सॉल्व कर पाई होंगी और ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। और वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं ऐसे ही किसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। Till then bye bye.